लड़के को पालने की सोचती हैं, वो दोनों मिलकर उसका पालन पोसन करने लगती हैं के पास बहुत सारा दन और नागमणी है, सारा दन तुम रख लेना और नागमणी मैं रख लेना जैसे ही दोनों इच्छाधारी नागिन की गुफा के पास पोचते हैं सुन्दर बनके गने जंगलों की बीच में एक गुफा थी, उस गुफा में दो नागिन बैने आपस में मिल जुलकर रहते थी, वो दोनों नागिन बैने इच्छाधारी नागिन थी, उन में से एक का रंग सबेद और एक का रंग हरा था, उन दोनों में आपस में बहुत प्य हरी नागिन बोलती है हाँ हाँ बहन हमें बहुत साल हो गए हैं गाउं में गए हुए चलो चलते हैं हम दोनों इंसान का रूपधारण कर लेते हैं और चलते हैं दोनों इच्चादारी नागिन इंसानी रूपधारण कर लेती हैं और गाउं की तरफ निकल पड़ती हैं जैसे ही वो दोनों गाउं में पोजती हैं वो देखती हैं कि कुछ लोग मिलकर एक बच्चे को पीट रहे होते हैं सफेद नागिन से ये नहीं देखा जाता और वो हरी नागिन को बोलती है चलो बेहन उस लड़के को बचाते हैं पता नहीं ये लोग क्यों उने पीट रहे हैं हरी नागिन बोलती है हाँ बेन चलो उसे बचाते है वो दोनों उन लोगों के पास जाकर बोलते है छोड़ दो इन बच्चों को इनोंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है तब एक लाला वहां आता है और उने बोलता है तुम्हें इससे क्या लेना देना है, चलो फुटो यहां से, और दोबारा यहां मत दिखना, नागिन बोलती है, नहीं नहीं, हम यह जानकर यह रहेंगे कि तुम लोग इसे क्यों बेट रहे हो, तब लाला बोलता है, तुम दोनों यह अपना रास्ता नाबो यहां से, तब सफेद नागिन बोलती है, लाला जी, आपका जितना भी कर्चा है, हम दोनों मिलकर उसे उतार देंगी, इसके बदले तुम इस लड़के को छोड़ दो, यह कहकर सफेद नागिन एक पोटली निकालती है, जिसमें बहुत सारा धन होता है, वो उस लाला को दे देती है, और लड़के को छुड़ा लेती है, दन पाकर लाला जी बहुत खुश होते हैं, और वो उस लड़के को छोड़ देते है, उस लड़के को लेकर वो दोनों नागिन जंगल की तरफ निकल जाती है, अपनी कुफा में ले जाकर वो उस लड़के से पुशती है, बेटा तुम कौ हो और लाला जी तुम्हें एक नातंग क्यों कर रहे थे लड़का बोलता है मैं एक करीब किसान का लड़का हूं मेरे माबाप बहुत करीब है उन्होंने मुझे पढ़ाने लिखाने के लिए लाला जी से कर्ज लिया था परंतु जब गाओं में बाढ़ आई तो मेरे माबाप डूब गए और डूब के मर गए अब लाला मुझे उस पैसे के लिए अपने खेट में बनुआ मजदूर की तरह काम करवाना चाहता था इसलिए मैं वहाँ से भाग निकलने की कोशिश कर रहा था लड़के की ये कानी सुनकर दोनों नागिन बैने लड़के को पालने की बारत होते हैं इतने सारे हीरे जवारत को देखकर लाला जी की आंगे फटी की फटी रह जाती है तब लाला मने मन सोचता है कि इन दोनों लड़कियों के पास तो मुझे लगता है बहुत सारा दन है मैंने इन दोनों को कभी गाओं में नहीं देखा अब तो पता लगाना ही पड़ेगा कि वो दोनों कौन है ये पता लगा कर मैं उन दोनों लड़कियों का सारा धन हड़ब जाओंगा परन्तु मुझे इसके बारे में कौन बताएगा हाँ याद आया गाओं के दो तंत्रिक बाबा हैं वही मुझे इनके बारे में बता सकते हैं यह सोचकर लाला जी तंत्रिक बाबा की कोच में निकल पड़ता है जल्दी ही वें तंत्रिक बाबा के पास बहुच जाता है तांत्रिक बाबा पेड़ के निचे बैठ कर अपनी तंत्र पूजा कर रहे होते हैं लाला जी तांत्रिक बाबा के पास पहुच कर बोलता है तांत्रिक बाबा तांत्रिक बाबा गाओं में दो लड़की आई थी जिनोंने मुझे एक दन की बोटली दी है जिसमें बहुत सारा दन है मैंने उन्हें गाउं में कभी नहीं देखा अब आप भी पता लगा कर बताईए कि वो दोनों कहां रहती हैं और हम उन तक कैसे बोच सकते हैं तंत्रिक बाबा अपनी तंतर सक्टियों से देख लेता है कि वो दोनों को आए न प nous नहीं है वो दोनों इच्छादाए नागिन है तब वह लाला को बोलता है तो लाला जो दो लडगका दुमें मिली थी हो कोई साधार लडग्या नहीं थी वो दोनों इच्छादारी नागिन थी उनके पास बहुत सारा दन और नागमनी है हम दोनों उसे ढूनते हैं सारा दन तुम रख लेना और नागमनी मैं रख लूँगा यह सोचकर दोनों जंगल की तरह निकल पड़ते हैं जैसे ही दोनों इच्छादारी नागिन की गुफा के पास पोचते हैं, वो देखते हैं कि जिस लड़के को वो छुडा कर ले गई थी, वो उस गुफा के बाहर खेल रहा होता है। लाला जी और तांतरिक दोनों उस लड़के को पकड़ लेते हैं और एक पिंजने में कैद कर देते हैं, जैसे ही दोनों नागिनों को ये पता लगता है, उस लड़के को लाला जी और तांतरिक ने कैद कर लिया है, तो वे उसे बचाने के लिए निगल पड़ती हैं, दोनों तांतरिक छोड़ दे इस लड़के को, इसने तेरा कुछ भी नहीं भिगाड़ा। तांतरिक बोलता है, हाहाहा अब तुम दोनों मेरे जाल में फसी गई हो, इस लड़के ने तो मेरा कुछ नहीं भिगाड़ा। परन्तु मुझे वो नागमणी चाहिए जो तुम्हारे पास है, मुझे वो नागमणी दे दो और इस लड़के को ले जाओ, जब तुम मुझे ये नागमणी दे दोगी तो मैं इस लड़के को छोड़ दूँआ। उसकी ये बाते सुनकर इच्छादारी नागमणी अपनी नागमणी उस तांत्रिक को दे देती है, तांत्रिक नागमणी को पाकर बहुत खुस होता है, तांत्रिक के हाथ में नागमणी को देखकर लाला जी के मन में लाला चा जाता है, थोड़े ही समय में तांत्रिक और लाल जी और तंत्रिक वहीं मर जाते हैं दोनों इच्छादारिनागिन उस लड़के को छुड़ा कर अपने साथ ले जाती हैं और उसका पालन पॉसन प्यार से करने लगती हैं तो प्यारी दोस्तों कैसी लगी आपको यह कहानी ऐसे ही और कहानियां देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें दन्यवाद